हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं अंजना और anjanaskitchen में आपका स्वागत करती हूं। आज मैं आपके लिए एक नई रेसिपी लेकर आई हूं जो कि मशरूम की रेसिपी है। वीडियो स्टार्ट करने से पहले फ्रेंड्स आप सभी से रिक्वेस्ट है, वीडियो को लाइक कर देना, फ्रेंड्स में शेयर कर देना और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। यहाँ मैंने 200 ग्राम मशरूम लिए थे और इसको मैं छील लूँगी। ये नीचे से थोड़ा सा डंठल होता है, उसको मैं थोड़ा सा कट करूँगी और इस तरीके से इसको पील कर लेना है। ये मशरूम इजीली पील हो जाते हैं, हाथ से ही, इसमें नाइफ़ की ज़रूरत नहीं पड़ती है। इस तरीके से आप छीलोगे तो ये इजीली इसके छिलके निकल जाएंगे। और मशरूम का अंदर का जो पार्ट होता है ब्लैक ब्लैक, आपकी चॉइस है, आप इसको नाइफ़ की हेल्प से निकाल भी सकते हो और नहीं भी निकाल सकते हो। मैंने यहाँ पर नहीं निकाले हैं और इसको मैं इस तरीके से सबको छील लूँगी। ये देखो मैंने सारे मशरूम रेडी कर लिए। अब मैं इसको कट कर लूँगी। इसको अगर बड़े हैं तो इसको दो पार्ट में कट करना है, अगर छोटे हैं तो उसको नहीं काटना है। अगर बहुत ज़्यादा बड़े हैं तो उसको चार पीस में काट काट लेना है इस तरीके से। अब मैं सारे मशरूम को कट कर लूँगी। ये देखो मैंने सारे मशरूम काट लिए हैं और एक मैं भगोने में इसको ट्रांसफ़र कर लूँगी इस तरीके से। और अब मैं इसमें डाल दूंगी गर्म पानी। इसमें ठंडा पानी नहीं डालना। जब तक हम दूसरी तैयारी करेंगे तब तक हमें इसे गर्म पानी में डाल करके रखना है। इस तरीके से मैंने इसमें गर्म पानी डाल दिया है और इसको मैं थोड़ा सा चला दूंगी इस तरीके से। अब हम दूसरी तैयारी कर लेते हैं। इसको साइड में रख दूंगी। यहाँ मैंने दो टमाटर लिए हैं, तीन प्याज लिए हैं, लहसुन और अदरक लिया है और एक हरी मिर्च ली। यहाँ मैं प्याज को चॉप कर लूँगी। चॉप मुझे फाइन करना है, इसको मोटा मोटा चॉप नहीं करना है। इस तरीके से इसको चॉप कर लेना है प्याज को। अब चलते हैं गैस की तरफ। गैस पर कढ़ाई रख दी है, कढ़ाई में तेल डाल दिया है और यहाँ हींग जीरा डाल दिया है थोड़ा सा। अब मैंने यहाँ पर अदरक लहसुन को क्रश करके डाल दिया है और एक हरी मिर्च काट के डाल दिया। अब इसको ब्राउन होने तक हमें भून लेना है। इसको अच्छी तरह से भून लेना है, ये कच्चा नहीं रहना चाहिए। इसका जो टेस्ट आएगा बहुत ही अच्छा आएगा। ये ब्राउन होने तक भुन गया है और अब मैं इसमें डाल दूंगी चॉप की हुई प्याज और इसको भी अच्छी तरह से भून लेना है ब्राउन होने तक, कच्ची नहीं रहनी चाहिए। अब यहाँ थोड़ा सा मैं एक पिंच नमक डाल दूंगी जिससे कि प्याज जल्दी से गल जाएगी। और ये देखो यहाँ प्याज हमारी भुन चुकी है ब्राउन होने तक। अब मैं इसमें डाल दूंगी हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर और इसको मिक्स कर लेना है। और ये थोड़ा सा किचन किंग मसाला गया है इसमें और ये जो दो टमाटर थे उसको भी मैंने चॉप करके डाल दिया है इसमें और इसको भी अच्छी तरह से भून लेना है। और अब जाएगी इसमें एक सीक्रेट चीज़ जो है चीज़ स्लाइस। अब आपकी चॉइस है, अगर आपके घर में चीज़ नहीं है तो आप इसको स्किप कर सकते हो, बट अगर है तो इसको डालना बिल्कुल मत भूलना। इसका जो टेस्ट आएगा वो बहुत ही यम्मी आएगा। अब इसको अच्छी तरह से भून लेना है। अब इसमें मैंने दो चमचे यहाँ पर पानी डाल दिया है और इसको अच्छी तरह से उबलने देना है। ये हमारी ग्रेवी बहुत ही टेस्टी बनने वाली है आज की। यहाँ मैंने थोड़ा सा पानी और डाल दिया है और इसमें एक और सीक्रेट चीज़ जाएगी जो है एक चौथाई चम्मच देसी घी। इसको डालना बिल्कुल भी स्किप मत करना। इसकी जो खुशबू आएगी पूरी रेसिपी में वो एकदम लाजवाब होगी। और अब मैं इसमें डाल दूंगी मशरूम जो मैंने गर्म पानी में रखे हुए थे अब तक। अब मैं इसको ग्रेवी में डाल दूंगी मशरूम को और अच्छी तरह से इसको मसाले को मिक्स कर लेना है मशरूम के अंदर। अब बस ये हो गया है मिक्स। अब मैं इसमें डाल दूंगी पानी। पानी आप अपने अकॉर्डिंग डालें। अगर आप थोड़ा सा ड्राई पसंद करते हैं तो कम पानी डालें इसमें। अगर आप इसको लिक्विड पसंद करते हैं तो थोड़ा ज़्यादा पानी डालें। मैं यहाँ पर लिक्विड बनाने वाली हूँ तो मैं थोड़ा सा पानी ज़्यादा यूज करूँगी। अब बस इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक जाएगा और ये सूखा धनिया जाएगा। और अभी इसमें एक और सीक्रेट चीज़ पड़ने वाली है, वो है कसूरी मेथी। इसको डालना बिल्कुल भी स्किप मत करना। इसकी जो खुशबू आएगी मशरूम की सब्जी में वो बहुत ही लाजवाब, बहुत ही टेस्टी बना देगी। अब इसको बीच में चेक कर लेना है कि हुई है कि नहीं सब्जी। अब देखो हमारी सब्जी हो चुकी है रेडी। अब इसमें मैंने गरम मसाला डाल दिया है ऊपर से और इसमें हरा धनिया डाल दिया है और इसको चला दूंगी मैं अभी। ये देखो हमारी रेसिपी है रेडी। अगर फ्रेंड्स आपको मेरी वीडियो थोड़ी भी पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। अभी के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। Bye bye.